हे नमस्कार दोस्तों, तो तीस हजार रुपए के अंदर आने वाला है realme 11 Pro Plus। दूसरी तरफ है मेरे पास iQOO Neo 7। चलो आज की वीडियो में बताता हूं आपको दोनों में से कौन सा ज्यादा बेहतर किस मामले में आपको मिल जाएगा। वैसे सबसे पहले डिस्प्ले की बात कर लेते हैं। आप देखो एक तरफ फ्लैट डिस्प्ले, एक तरफ कर्व डिस्प्ले है, लेकिन अगर आप बेजल्स वगैरह देखोगे दोनों में ही पतले मिल जाते हैं। वो रियलमी की कर्व डिस्प्ले होने के बाद तो यार बेजल्स बिल्कुल दिखते ही नहीं है, लेकिन iQOO ने भी यहाँ पे यार बेजल्स वगैरह बहुत ही पतले किए हैं फ्लैट डिस्प्ले होने के बावजूद भी। और अगर मैं डिस्प्ले क्वालिटी वाइज बात करूं, देखो डिस्प्ले ऑलमोस्ट बराबर मिलेगी, iQOO की थोड़ी सी बड़ी आपको मिल जाती है, लेकिन अगर आप डिस्प्ले क्वालिटी में देखोगे तो वहां पर भी यार कलर्स वगैरह दोनों में काफी सिमिलर आते हैं। सैचुरेटेड कलर है, कॉन्ट्रास्टिंग कलर्स दोनों में आपको देखने को मिलेंगे, व्यूइंग एंगल अच्छे हैं, डीप्स ब्लैक्स भी काफी बेहतरीन निकल के आते हैं। लेकिन मैंने देखा है कुछ कुछ जगह पे रियलमी थोड़ा सा ज्यादा डार्क वगैरह कभी कभी कर देता है, लेकिन ओवरऑल 4K HDR video दोनों में ही आप चला पाओगे। रियलमी वो वीडियो कभी कभी अटक भी सकती है, वो iQOO में बिल्कुल भी नहीं अटकती है। एंड iQOO में आपको नेटफ्लिक्स के अंदर भी HDR का सपोर्ट मिल जाता है। वैसे डिस्प्ले क्वालिटी वाइज दोनों की ही काफी बेहतरीन मुझे लगी है। अब हाँ, स्कॉट सेंसेशन ग्लास की प्रोटेक्शन आपको iQOO में मिल जाएगी। रियलमी ने कौन सी यूज करी है ऐसा कुछ स्पेसिफाई नहीं किया है। वैसे आउटडोर पीक ब्राइटनेस में विजिबिलिटी दोनों की एकदम तगड़ी हो जाती है, लेकिन iQOO थोड़ा सा ज्यादा ब्राइटर आपको विजिबल हो जाएगा। साथ में आपको दोनों ही इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर के साथ आते हैं, क्विकली अनलॉक हो जाएंगे। एंड दोनों में ही आपको डुअल स्पीकर मिलता है। अब स्पीकर क्वालिटी के मामले में मुझे थोड़ा सा लाउडर लगा है रियलमी, वैसे क्वालिटी वाइज दोनों ही तगड़े आपको मिलते हैं, लेकिन डेडिकेटेड स्पीकर होने के कारणवश ना रियलमी का स्पीकर थोड़ा सा लाउडर आपको निकल के आता है। वैसे हैप्टिक्स वगैरह दोनों में ही आपको सिमिलर टक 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 एकदम मस्त वाले मिल जाएंगे, उधर कोई भी डिफरेंस नहीं है। वहीं दोनों ही डुअल सिम को सपोर्ट करते हैं, 5G का सपोर्ट आपको दोनों में ही मिल जाएगा। रियलमी में आपको 9 5G के बैंड मिलेंगे, iQOO में आपको 8 5G के बैंड मिल जाते हैं। दोनों की कनेक्टिविटी अच्छी लगी है, 4G plus के भी नेटवर्क दोनों में ही काफी बेहतरीन निकल के आ रहे थे। वैसे अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख ली है, थोड़ी सी भी पसंद आई है तो लाइक और शेयर वाला बटन जरूर से दबा देना, और अगर ऐसे ही कंटेंट को एंजॉय करते हो तो सब्सक्राइब वाले बटन को भी यार जरूर से दबा देना। वैसे तो दोनों में ही आपको 3.5 mm जैक का गड्ढा भी नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ बैक से दिखने में आपको कौन सा ज्यादा पसंदीदा लग रहा है वो आप मुझे कमेंट करके जरूर से बता सकते हो। एक तरफ आपको लेदर फिनिश में मिल जाएगा, एक तरफ आपको मैट फिनिश में यहाँ पे मिल जाता है। दोनों ही बैक से देखो प्लास्टिक मटेरियल वैसे हैं, लेकिन लुक वाइज आई थिंक थोड़ा सा प्लीजिंग आपको रियलमी यहाँ पे लगेगा। वैसे अब यहाँ पे यार रियलमी का कैमरा मॉडल थोड़ा बड़ा बड़ा सा है ना, तो इसका जो वेट बैलेंस है इतना अच्छा नहीं लगता है, मतलब हाथ में थोड़ा ऐसे ऐसे ऊपर नीचे वाला फील होता है, थोड़ा हैवियर फील होता है एज कंपेयर टू iQOO, जो कि थोड़ा लाइटर वेट फील होता है एकदम चौड़ा होने के बावजूद भी। लाइटर वेट में थोड़ा चाहिए तो आपको वो iQOO मिलेगा, लेकिन हाँ अगर आपको कॉम्पैक्ट थोड़ा सा चाहिए तो वो आपको रियलमी मिल जाएगा। वैसे कौन सा ज्यादा आपको बेहतर लग रहा है प्लीज एक बार कमेंट करके मुझे जरूर से बताना। लेकिन जहां पे बात आती है परफॉर्मेंस की, तगड़ा तगड़ा परफॉर्मेंस आपको iQOO यहाँ पे लाता हुआ मिलेगा। आप ऑन पेपर स्कोर देख लो, एंटुतु हो गया, गीक बेंच हो गया, सीपीयू थ्रॉटलिंग हो गया। एक तरफ आपको मिलता है मीडियाटेक का 8200 वाला प्रोसेसर, दूसरी तरफ आपको मिलेगा डायमेंसिटी का 750 वाला प्रोसेसर। अब देखो नॉर्मल यूजेस में तो आपको बहुत ज्यादा डिफरेंस फील नहीं होगा, लेकिन हाँ कुछ कुछ जगह पे आप देखोगे कि iQOO थोड़ा बेटर ऐप को जल्दी फास्टर लॉन्च कर देता है। वैसे मेमोरी मैनेजमेंट भी दोनों में काफी सिमिलर सा मुझे यहाँ पे लगा है। नॉर्मल यूजेस में आपको बहुत ह्यूज वाला डिफरेंस नहीं मिलता है, बहुत हल्का सा मार्जिनल वाला आपको डिफरेंस मिलेगा। लेकिन जब आप चले जाते हो हैवी जगह पे, जहां पे आप एडिटिंग करने गए, वहां पे आप देखोगे कि iQOO बहुत फास्ट वीडियो को रेंडर करता है एज कंपेयर टू रियलमी। वहीं पे अगर आप चले गए गेमिंग में, वहां पर भी आप देखोगे कि यार iQOO के अंदर आपको 90 FPS तक का सपोर्ट मिल जाएगा। HDR extreme setting में भी आप वहां पे खेल पाओगे, जहां पे स्मूथ और एक्सट्रीम का सपोर्ट आपको रियलमी में मिलता है। तो गेमिंग के कंपैरिजन में भी यार iQOO बहुत तगड़ा मिलता है। एक चीज तो क्लियर है, अगर आप परफॉर्मेंस में साथ जाना चाहते हो वो iQOO आपको बहुत ज्यादा बेहतरीन निकाल के देगा। लेकिन यार दोनों में ही 5000 mAh बैटरी मिलती है और दोनों में ही आपको डेढ़ दिन के अराउंड वाला बैटरी बैकअप मिल जाएगा। लेकिन चार्जिंग भी दोनों में तगड़ी मिल जाती है। iQOO में आपको 120 वॉट की चार्जिंग मिलेगी, रियलमी में आपको मिलती है 100 वॉट की चार्जिंग। दोनों ही अराउंड यार 35 मिनट के अराउंड लेती है फुल चार्ज होने में। बहुत ही तगड़ा वाला चार्जिंग टैग भी आपको दोनों में मिल जाएगा। लेकिन जब बात कर लेते हैं यहाँ पे यूआई की, अब एक चीज तो क्लियर है, दोनों एंड्रॉइड 13 के साथ आउट ऑफ the box आती है। दोनों में दो साल की आपको एंड्रॉइड की अपडेट भी मिल जाएगी। एक चीज और भी क्लियर है कि रियलमी में आपको ब्लोटवेयर और एड्सवेयर थोड़े ज्यादा मिलते हैं iQOO के कंपैरिजन में, जहां पे ब्लोटवेयर जरूर से मिलेंगे लेकिन एड्स वगैरह का इतना सामना मुझे iQOO के साथ नहीं हुआ है, वो रियलमी में आपको मिलेगा। वैसे लुक एंड फील वाइज मुझे कहूंगा यार रियलमी थोड़ी ज्यादा बेटर है, एक्सटेटिक लुकिंग वाइज आपको मिलती है। वैसे फीचर्स वगैरह के मामले में तो दोनों ही आपको पास पास मिलेंगे, फीचर्स वगैरह में दोनों में किसी में कमी नहीं है। बाकी आपको दिखने में कौन सी बेहतर लग रही है ये तो आप डिसाइड कर सकते हो। वैसे चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग भी आप दोनों में कर पाओगे। बस रियलमी में आपको यार ओ डायलर को डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से और कॉल रिकॉर्डिंग एकदम चुपके से कर पाओगे। वैसे यार अपडेट्स वगैरह के मामले में भी दोनों बेहतरीन लगते हैं, लेकिन I think यार iQOO थोड़ा मंथली वाला अपडेट जल्दी ही पुश कर देता है रियलमी के कंपैरिजन में। बस आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि आपको कौन सी ज्यादा पसंद आ रही है। अगर आप एड्स वगैरह को डिसेबल कर सकते हो तो रियलमी यूआई आपके लिए बेहतर हो सकती है, वरना यार लुक एंड फील वाइज तो मुझे यहाँ पे फनटच ओएस भी कोई बुरी नहीं लगती है। वैसा इन दी एंड बात कर लेते हैं कैमरास की। अब देखो बैक से दोनों में ही सैमसंग का सेंसर मिलेगा। एक तरफ iQOO में आपको 64 मेगापिक्सल का GW1 वाला OIS के साथ आने वाला कैमरा सेंसर मिल जाता है, वहीं पे आपको रियलमी में 200 मेगापिक्सल का HP3 वाला कैमरा सेंसर मिलता है। वीडियो रिकॉर्डिंग में एक एज आपको iQOO में तो ये मिलेगा कि 4K 60 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, जहां पे सिर्फ 30 FPS तक लिमिटेड है आपको रियलमी के अंदर। तो बेटर क्वालिटी में आपको यार iQOO की वीडियो मिल जाएगी। और वहीं पे फ्रंट सेल्फी कैमरा की बात रही तो रियलमी 32 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देता है, iQOO आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देगा। दोनों में आप 1080p 30 FPS तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। एकदम डिसेंट सी वीडियो रिकॉर्डिंग निकल के आती है, दोनों में आपको ठीक ठाक सी वीडियो रिकॉर्डिंग मैं कहूंगा निकल के आ जाएगी। लेकिन एक चीज रियलमी बेटर करता है कि इसके अंदर आपको 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा भी ये प्रोवाइड करते हैं, तो वो चीज आपको iQOO में थोड़ी सी मिसिंग मिलेगी। लेकिन जब मेन कैमरा सेंसर से बात आती है, भाई बहुत ही तक्कड़ वाला एकदम मुकाबला यहाँ पे निकल के आया है। मैंने बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करा था कि यार रियलमी भी इतनी अच्छी फोटोज वगैरह निकाल पाएगा। लेकिन जहां एक जगह iQOO की ट्यूनिंग बहुत बेहतरीन निकल के आती है वो है लो लाइट में परफॉर्मेंस, जहां पे आप देखोगे चाहे एकदम डार्क एनवायरनमेंट में ले जाओ, चाहे लो लाइट में कोई भी कंडीशन में ले जाओ, कलर्स वगैरह के साथ डिटेल्स आपको ज्यादा बेटर आपको iQOO में मिल जाएगी एज कंपेयर टू रियलमी। अब देखो नॉर्मल लाइटिंग में आपको दोनों के ही कलर्स वगैरह अच्छे मिलते हैं, सच मुझे दोनों में ही कोई दिक्कत नहीं है। रियलमी थोड़ा बूस्टेड कलर ज्यादा निकालता है एज कंपेयर टू iQOO, लेकिन मैं कहूंगा आउटडोर लाइटिंग में दोनों ही एकदम अच्छे से वर्क करते हुए मिलेंगे। मेन चीज आती है लो लाइट और इंडोर लाइटिंग के अंदर, जहां पे बेटर आपको iQOO वर्क करता हुआ मिल जाएगा। वैसे सेल्फी कैमरा की बात रही, देखो आउटडोर में जैसे मैं बताया दोनों के ही कलर्स वगैरह आपको अच्छे मिल जाते हैं, दोनों की डायनेमिक रेंज भी आपको अच्छे से कंट्रोल होती हुई मिल जाएगी, डिटेल्स वगैरह भी दोनों में अच्छी यहाँ पे निकल के आती है।
लो लाइट में अंदर जाओगे ना तो वही सीन आपको मिलेगा कि यार दोनों में फिर से डिटेल्स अच्छी निकल के आ रही है, कलर्स वगैरह वो भी दोनों में अच्छे से मेंटेन करके रख रहा है। वहां पे मुझे यार दोनों में कोई भी दिक्कत नहीं आई है। तो मैं कहूंगा यार बैक कैमरा में तो यार आईक्यू मुझे थोड़ा सा बेटर लग रहा है क्योंकि लो लाइट में ज्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है। इवन फोर के थर्टी सिक्सटी एफ तक वीडियो रिकॉर्डिंग इसके अंदर कर सकते हो। सेल्फी कैमरा दोनों ही एकदम साथ साथ आपको चलते हुए मिलेंगे। बाकी आपका कौन सा प्रेफरेंस है, परफॉर्मेंस में ज्यादा है, कैमरा में ज्यादा है, लुक एंड फील वाइज ज्यादा है या कम एड्स वगैरह चाहिए, तो उस हिसाब से आप उस चीज में डिसाइड कर सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर किए बिना यार देखो बिल्कुल भी मत जाना।